हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका इन्फोटेक अथॉरिटी चैनल पर और आ गया हूं मैं एक नए वीडियो के साथ। आज के वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं PC build के बारे में। आपने देखा होगा रिसेंटली मैंने PC build को भी कवर करना स्टार्ट किया है। मैं Nehru Place भी गया था, मैंने बहुत सारे शॉप को कवर किए थे और आने वाले वीडियोज में मैं और भी बहुत सारे PC build को कवर करूंगा। तो आज की वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं Cheapest PC Build, सबसे सस्ता PC build जो नया है वो कितने का बन सकता है। और YOUTUBE में जो एक फैला हुआ है <laughs> आ, उसके बारे में भी हम बात करने वाले हैं। यहाँ पर आपको 10,000 में, 15,000 में, 12,000 में और 20,000 में PC build बताया जा रहा है। तो क्या ऐसा पॉसिबल भी है भाई 20,000 में PC build करना, 15,000 में PC build करना? तो इसके बारे में हम आज जानेंगे और इसके पीछे जो लोचा है उसके बारे में आपको बताऊंगा। ये सो जितने भी वीडियो आपको दिख रहे हैं 12,000 और 15,000 के इस तरीके से, इन सब में जो चीज़ बताया गया उसके बारे में आपको बताने वाला हूँ कि उसके पीछे क्या लोचा है, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं। और सबसे मैंने YouTube में देखा वहाँ पे आपको 10,000 में भी वीडियो, 10,000 का वीडियो भी मिल जाएगा कि भाई 10,000 का PC build करें, अभी रिसेंटली 15,000 का, 20,000 का, ठीक है। तो उनको पता नहीं है कि भाई मार्केट में क्या चल रहा है, क्या है, बस अमेज़न पे देख के वीडियो बना रहे हैं, बना रहे हैं, बना रहे हैं, ठीक है, और अपना एफिलिएट का लिंक दे रहे हैं। तो सबसे पहले इन चीज़ में जो इस, इस 10,000 के या 15,000 के या 20,000 के PC build में जो प्रॉब्लम है, यहाँ पर आपको बताया जा रहा है। यहाँ पर आप इंटेल का थर्ड जनरेशन, फोर्थ जनरेशन का CPU use कर लो, i3 का। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, मार्केट में आज के डेट पे नाइन्थ जनरेशन से कम का कोई भी CPU available नहीं है नए में। अगर किसी के पास कहीं पुराना धुराना पड़ा हो तो उसको खरीद के कोई फ़ायदा है नहीं, ठीक है, उसमें आपको वारंटी नहीं मिलने वाली है। आज के टाइम पे सेवन जनरेशन से नीचे के किसी भी CPU में इंटेल वारंटी नहीं देता है। दूसरी बात, क्योंकि इंटेल ने बना दिया, उसने बनाने के बाद छः साल बाद थोड़ी वारंटी देगा, उनकी भी एक लिमिट होती है कि वो इंटेल आपको पाँच साल तक ही वारंटी देता है। दो साल उसने डीलर को एक्स्ट्रा दे दिया और तीन साल उसने कस्टमर को दे दिया। तो इस तरीके से तीन साल या पाँच साल या छः साल तक ही वो वारंटी देता है, उसके बाद वो वारंटी नहीं देता। ऐसा थोड़ी कि इंटेल ने आपको बेच दिया और आप अपने उसके ऊपर बैठ गए, छः साल बाद आप उसे बेच रहे हो, ऐसा नहीं होता है। तो जो डीलर होते हैं उनको टाइमली चीज़ें बेचनी होती है, ठीक है। यहाँ पे क्या कर रहे हैं, अमेजन में दिखा रहे हैं कि लो भाई थर्ड जनरेशन अवेलेबल है, फोर्थ जनरेशन अवेलेबल है चार हज़ार में, थर्ड जनरेशन तीन हज़ार में अवेलेबल है, सेकंड जनरेशन दो हज़ार में अवेलेबल है। तो सबसे बड़ा लोचा यहाँ पे ये है कि अमेजन में भी आजकल बहुत गंद फैला हुआ है। तो यहाँ पर अमेजन की पॉलिसी के अनुसार इसमें लिखा होना चाहिए कि ये रिन्यूड प्रोसेसर है, ये रिफर्बिश्ड ओल्ड प्रोसेसर है, लेकिन यहाँ पे कुछ भी डिटेल में नहीं लिखा हुआ है। लेकिन अब आप जब पूरा डिटेल पढ़ोगे तो आपको यहाँ पे समझ में आ जाएगा कि इसमें कितना लोचा है। चलिए ठीक है, तो आपने देख लिया दोस्तों, ये जो second generation, third generation, fourth generation, ये सारे पुराने होते हैं। तो पुराना पीसी आप बिल्ड क्यों कराओगे? अगर आपको पुराना पीसी बिल्ड कराना है, आपके पास बजट नहीं है, तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा डेल के जो पुराने ब्रांडेड पीसी आते हैं, डेल, लेनोवो, एचपी के, उसे आप खरीद लो। उनकी क्वालिटी बहुत ही ज़बरदस्त होती है, उनकी लाइफ कम से कम 20 साल होती है। और अभी भी, आज भी मैंने ड्यूल कोर सिस्टम देखा हुआ है, लोग अपने ऑफिस में यूज कर रहे हैं और बढ़िया काम करता है। सेवन में तो बहुत ही बढ़िया काम करता है, टेन में एसएसडी के साथ बहुत बढ़िया काम करता है, ठीक है, नॉर्मल यूज के लिए। तो अगर आपको बजट नहीं है, आप पुराना खरीदना चाहते हो तो ये सेकंड जनरेशन थर्ड जनरेशन के चक्कर में मत पड़ो। डेल के ब्रांडेड या एचपी के या जो लेनोवो के ब्रांडेड पीसी आते हैं उन्हें खरीद लो। उसका भी मैंने रेट पता किया था, दस हज़ार में आपको फोर्थ जनरेशन मिल जाता है I three का, और बारह हज़ार में आपको आई फाइव का फोर्थ फिफ्थ जनरेशन मिल जाता है चार जी बी रैम के साथ, ठीक है, तीन सौ बीस जी बी हार्ड डिस्क के साथ, सिर्फ, सिर्फ सी पी यू, सी पी यू। तो अगर आपको सेकंड जनरेशन से असेंबल करवाने से लाख गुना अच्छा है, आप ब्रांडेड खरीद लो। अब दूसरी चीज़, दूसरा जो इनके वीडियोज में लोचा है वो ये है कि ये जो है हार्ड डिस्क लगाना बता रहे हैं, ढाई सौ G B hard disk, तीन सौ पचास G B hard disk और पाँच सौ जी बी हार्ड डिस्क। तो मैं दोस्तों ये भी आपको बता दूं कि आज के डेट पे मार्केट में पाँच सौ जी बी का कोई भी हार्ड डिस्क नए में अवेलेबल नहीं है, ढाई सौ जी बी का, तीन सौ जी बी का कोई भी हार्ड डिस्क नए में अवेलेबल नहीं है। जो भी अमेजन में बिक रही है सब रिफर्बिश्ड हैं, और इसमें हालांकि इसमें डिटेल नहीं लिखा हुआ है। जितने भी हार्ड डिस्क आपको बिक रही हैं वन टेराबाइट से नीचे के, मैं एसएसडी की बात नहीं कर रहा हूँ, हार्ड डिस्क की, वो सब हार्ड डिस्क पुरानी होती हैं, उनको खरीदने का कोई फ़ायदा नहीं है। छः महीने बाद आपका हार्ड डिस्क बोल जाएगा, कंप्यूटर क्रैश हो जाएगा, आप लेके घूमते रहोगे, कोई आपकी नहीं सुनेगा। अमेजन बोलेगा भाई हम तो सात दिन की वारंटी देते हैं, और सेलर तब तक अपना निकल चुका होगा। तो वन टेराबाइट से नीचे का जितने भी हार्ड डिस्क होते हैं पुराने होते हैं। कभी-कभी आपको पाँच सौ जी बी का मिल सकता है, लेकिन वो भी बहुत पुराना स्टॉक होता है, ठीक है, तो कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि वेस्टर्न डिजिटल और सीगेट यही दो मेन कंपनी है जिन जो हार्ड डिस्क बनाती हैं, इन्होंने पुराना पाँच सौ जी बी वन टेराबाइट से कम का हार्ड डिस्क बनाना छोड़ दिया है। तो इन वीडियोज़ में आपको तीन सौ पचास G B, पाँच सौ G B hard disk लगाना बताया जाता है, जो कि फेक ही है पूरा, ऐसा कोई हार्ड डिस्क अवेलेबल नहीं है। जो अमेजोन में मिल रहे हैं सारे पुराने हैं, उनको खरीदने का कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। तो दो प्रॉब्लम हो गए। तो अब जब आप हार्ड डिस्क और सीपीयू पुराना लगाओगे तो कोई फ़ायदा नहीं है, बाकी चीज़ें आपको नहीं मिल जाती हैं। रैम तो आपको पंद्रह सौ में नहीं मिल ही जाता है, रैम, कैबिनेट, पावर सप्लाई और मदरबोर्ड के साथ भी दिक्कत है। मदरबोर्ड भी आपको आज के डेट पे सेवन जनरेशन से नीचे का मदरबोर्ड आपको नया नहीं मिलेगा किसी भी ब्रांड में, ठीक है। तो यहाँ पर जो मदरबोर्ड ये दिखा रहे हैं ये आ, अगर आप नया मदरबोर्ड खरीदते हो तो आपको जेब्रोनिक्स का मिलेगा, जेब्रोनिक्स का मदरबोर्ड से पीसी बनाने का कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। तो ये जो कहानी है, आ, जो भी पीसी अगर आप दस पंद्रह हज़ार में बनाना चाहते हो तो इससे अच्छा है कि आप पुराना खरीद लो। पहले पंद्रह हज़ार में बन जाते थे, अभी बहुत ज़्यादा रेट बढ़ गए जब से कोरोना आया और जब से सेमीकंडक्टर का शॉर्टेज वाला जो न्यूज़ आया, उसके अलावा ऑनलाइन में बहुत ज़्यादा डिमांड हो गई लैपटॉप्स की, तो इनकी रेट बहुत ज़्यादा बढ़ा दिए, ठीक है। तो अब बात करते हैं जो पहले जहाँ पाँच हज़ार में आपको अच्छे मॉनिटर मिल जाते थे, आज आठ हज़ार में मिल रहे हैं। तो पंद्रह हज़ार में तो किसी तरीके से भी पॉसिबल नहीं है नया कंप्यूटर बनाना, बीस हज़ार में भी पॉसिबल नहीं है। चलिए मैं आपको बताता हूँ नया कंप्यूटर बनाना कितने का पॉसिबल है। तो सबसे अगर आप सस्ता इस टाइम पे प्रोसेसर खरीदते हो इंटेल का ढंग का प्रोसेसर, तो वो होता है Pentium gold G sixty four hundred. तो इससे कम के जो प्रोसेसर होते हैं जैसे सेलरॉन हो गया, उसको यूज़ करने का कोई फ़ायदा नहीं है। सेलरॉन और एटम ये दोनों प्रोसेसर किसी काम के नहीं है, वो नॉर्मल यूज़ के लिए नहीं होते हैं, ये एम्बेडेड कंप्यूटर के लिए होते हैं, तो आप इनको, इनके साथ कंप्यूटर खरीदने का कोई फ़ायदा नहीं है। अब बात करते हैं ए एम डी के प्रोसेसर। ए एम डी के भी राइजन के अलावा बाकी जो प्रोसेसर होते हैं वो बहुत ही थकेले होते हैं, उनको खरीदोगे तो आप रोओगे, ठीक है। मैंने कुछ प्रोसेसर ए फोर के लैपटॉप्स देखे हैं, इतने स्लो चलते हैं, इतने स्लो चलते हैं कि हद से ज़्यादा लोग जो भी खरीद रहे हैं वो पछता रहे हैं, ठीक है। तो ए एम डी में राइजन के अलावा किसी भी सी पी यू को खरीदने का कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। अब दूसरी बात करते हैं, जो नॉर्मल यूज़ के लिए आप कंप्यूटर बनाओगे उसमें कौन सा प्रोसेसर यूज़ करोगे, जी सिक्सटी फोर हंड्रेड जो सबसे सस्ता है, आपको सेवेंथ से ऊपर के जनरेशन में मिलेगा, नाइन्थ या टेंथ जनरेशन में मिलेगा, ठीक है, ट्वेल्थ में भी मिलेगा, नाइन्थ, नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ और उसके ऊपर भी आप शायद ट्वेल्थ जनरेशन में भी किसी और नाम से आ जाएगा। तो ये मिलता है आपको सात हज़ार रुपये, पैंसठ सौ से लेकर पचहत्तर सौ के बीच में अप डाउन होता रहता है। तो सबसे सस्ता सीपीयू हमें मिल गया सात हज़ार का मान लेते हैं। अब इसका जो मदरबोर्ड मिलता है पैंतालीस सौ से पचपन सौ के बीच में मिलता है, चलिए हम पैंतालीस सौ भी मान लेते हैं, तो आपका हो गया ग्यारह, ग्यारह हज़ार पाँच सौ। अब रैम आपको मिलता है पंद्रह सौ रुपये का नया, चार जी बी, तो बारह हज़ार तेरह हज़ार हो गया। एस एस डी आप इसमें लगाते हो, हार्ड डिस्क लगाने का तो कोई फ़ायदा नहीं है, ढाई सौ जी बी का एस एस डी लगाते हो तो वो आपको मिलता है ढाई हज़ार रुपये का। तेरह हज़ार हमारा रैम के साथ पहले हो गया था, एस एस डी लगा देते तो चौदह हज़ार, पंद्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार पाँच सौ हो गया। अब इसमें आप एस एस डी भी हो गया। अब सबसे जो हल्का कैबिनेट है उसको आप खरीदते हो तो पंद्रह सौ रुपये में आपको पावर सप्लाई के साथ मिल जाता है। तो पंद्रह हज़ार पाँच सौ में सोलह हज़ार, सत्रह हज़ार, सत्रह हज़ार आपका सिस्टम बिल्ड हो गया सत्रह हज़ार में, आ, जिसमें आपका हार्ड डिस्क, मदरबोर्ड सब कुछ इंक्लूड हो गया। तो सबसे सस्ता पीसी अगर आप सीपीयू बिल्ड करते हो तो सत्रह हज़ार का आपका अभी बनेगा पेंटियम गोल्ड के साथ। पेंटियम गोल्ड एक अच्छा प्रोसेसर है, इसमें आप क्या क्या कर सकते हो, आप ऑफिशियल सारे काम कर सकते हो, ईमेल वगैरह का सारा काम हो जाएगा आपका, अकाउंटिंग का काम हो जाएगा, रिसेप्शन में यूज करना है उसका काम हो जाएगा, नॉर्मल सारे यूज हो जाएंगे। इवन अगर आप YOUTUBE के लिए वीडियो एडिटिंग करना चाहते हो उसमें भी आपका वीडियो एडिटिंग भी हो जाएगा, फिल्मोरा पे टेन एट्टी पी पे हो जाएगा। मेरे पास एक पुराना वर्जन जी जो जी फोर्टी फोर हंड्रेड जो सी पी यू आता था उसका डेस्कटॉप है बिना ग्राफिक कार्ड का, उसमें भी मैं कभी-कभी वीडियो एडिटिंग करता हूँ, टेन एट्टी पी पे फुल्ली वीडियो एडिट हो जाता है, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं आता। तो जी सिक्सटी फोर हंड्रेड के भी पीसी में आप वीडियो एडिटिंग कर सकते हो फिल्मोरा पे, कोई दिक्कत नहीं आता। तो इस तरीके से आप सत्रह हज़ार में सिर्फ सीपीयू बिल्ड हो जाता है। अब बात करते हैं इसमें कीबोर्ड माउस की, तो पाँच सौ रुपये का आपका आएगा लोकल का, आठ सौ रुपये का लॉजिटेक का कॉम्बो आएगा, तो अठारह हज़ार हो गया। और मॉनिटर लेते हो तो सबसे सस्ता जेब्रोनिक्स वगैरह का मॉनिटर भी आज के टाइम पे चार हज़ार का मिल रहा है, ठीक है, सत्रह इंच का। पंद्रह इंच का लेने का तो कोई फ़ायदा है नहीं, सत्रह इंच उन्नीस इंच का मॉनिटर अगर आप लेते हो तो चार हज़ार का मिलेगा, तो अठारह हज़ार और चार हज़ार बाईस हज़ार, तो बाईस हज़ार रुपये में आपका पीसी बनेगा लोकल मॉनिटर के साथ, ठीक है। अगर ओरिजिनल मॉनिटर लेते हो तो आठ हज़ार का आता है, वो आपको पड़ेगा चौबीस हज़ार छब्बीस हज़ार रुपये का। तो सबसे सस्ता जो पीसी आप बिल्ड करते हो इतने का बनता है, लोकल मॉनिटर के साथ बाईस हज़ार और ब्रांडेड मॉनिटर के साथ आपका छब्बीस हज़ार। तो बिना स्पीकर बिना यूपीएस के, तो ये भी चीज़ चाहिए आपको। बिना स्पीकर यूपीएस भी आप लोगे, बिना बिना यूपीएस के आपको यूज़ नहीं करना चाहिए क्योंकि आपका क्रैश हो जाएगा, हार्ड डिस्क खराब हो जाएगा, मदरबोर्ड खराब हो जाएगा, है ना, तो लाइफ कम हो जाएगी। तो ये जो रियलिटी है ये है, और मैं इसका आपको शॉप पे जाके भी वीडियो बना के दिखाऊंगा, शॉप वालों से बात करा दूंगा कि भाई कितने का जो मिनिमम चीपेस्ट कंप्यूटर है आप कितने का दे सकते हो, ठीक है। तो ये सारी कहानी है। और इसमें हमने अभी भी ग्राफिक कार्ड नहीं लगाया। ग्राफिक कार्ड अगर आप लगाते हो तो सबसे सस्ता ग्राफिक कार्ड भी चार हज़ार रुपये का अवेलेबल है, टू जी बी वाला, ठीक है, सेवन ट्वेंटी, सेवन थर्टी वाला आप लगाते हो तो चार हज़ार रुपये का अवेलेबल है। और कुछ कुछ ग्राफिक कार्ड होते हैं जेब्रोनिक्स टाइप के, वो आपको उससे सस्ते भी मिल जाएंगे, ए वन जी बी के, वन जी बी का ग्राफिक कार्ड लगा के आप क्या करोगे, ठीक है। तो और इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आप जो जी सिक्सटी फोर हंड्रेड है इसकी जगह में बाद में आप I three I five भी लगाना चाहो तो उसी मदरबोर्ड में लग जाता है। अगर आपने टेंथ जनरेशन का जी सिक्सटी फोर हंड्रेड ले लिया तो उसमें आप टेंथ जनरेशन का I three या आई फाइव भी लगा सकते हो, ठीक है। तो ये कहानी है दोस्तों, I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। YOUTUBE में जो वीडियो चल रहे हैं आजकल दस हज़ार और पंद्रह हज़ार में, उनमें सच्चाई नहीं है। आपको जो चीपेस्ट कंप्यूटर मिलता है वो मैंने पैसे बता, प्राइस आपको बता दिया। I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगा और मेरे चैनल से जुड़े रहिएगा। मैं ऐसे बहुत सारे वीडियो लेके आऊँगा, मार्केट में जाके लेके आऊँगा, ठीक है। लाइव आपको शॉपकीपर से बात करा दूंगा। अगर आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, आ, वीडियोज़ को लाइक और शेयर जरूर कर देना और उन लोगों के साथ जरूर शेयर कर देना जो सबसे सस्ता पीसी बनाना चाह रहे हैं। तो बाईस हज़ार रुपये तक में आपका ये इस तरीके से आप बनाओगे तो बन जाएगा, बिल्कुल ब्रांड न्यू बनेगा, विद वारंटी मिलेगा। सीपीयू में तीन साल की, मदरबोर्ड में तीन साल की, हार्ड डिस्क में तीन साल की, रैम में तीन साल की वारंटी मिल जाएगी आपको। क्या चाहिए, ठीक है। सिर्फ पावर सप्लाई और आपका जो दूसरा क्या होता है, पावर सप्लाई में एक साल की वारंटी होती है, मॉनिटर में भी लोकल वाले में एक साल की वारंटी होती है। तो इस तरीके से आपको एक नया ब्रांड न्यू पीसी बना सकते हो आप इस तरीके से। तो I hope video अच्छा लगेगा। Thank you for watching, bye bye.